अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हाजिर हूँ MF English Center से। तो स्टूडेंट आज जो है वो टॉपिक 2.4 करेंगे और चैप्टर जो है वो kinematics है। तो scalars and vectors पे जो है वो बात करेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ पर आपको बस स्केलर और वेक्टर की बेसिक डेफिनेशंस दी जाएंगी और इसके ऊपर डिटेल में आप जो है वो फर्स्ट ईयर में जाकर स्टडी करेंगे। तो ये जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा जो है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में इस्तेमाल हो रहा होता है। तो इन दो डेफिनेशंस को आप जो है वो अच्छी तरीके से समझिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि कोई भी बात जो है वो आपको समझ ना आए। यानी अगर आप वीडियो स्किप करेंगे तो फिर मुश्किल होगी समझने में। तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और इंग्लिश के नोट्स बन गए हैं तो अगर आपको चाहिए हो तो व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। और नोट्स जो हैं वो तमाम यूनिट और तमाम एक्सरसाइज के होंगे। तो यहाँ पर आ जाए स्केलर और vectors को डिस्कस करते हैं। देखें लिखा हुआ है कि all physical quantities are divided into two types on the basis of information required to describe them completely. तो देखें हमारे पास जो फिज़िक्स में क्वांटिटीज़ है, यानी जो हमारे पास लेंथ, मास, टाइम, इस तरह की जो और क्वांटिटीज़ है, एक्सेलरेशन और वेलोसिटी, इन सबको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। ठीक है, एक होती है स्केलर क्वांटिटी और एक होती है vectors, या सिर्फ स्केलर और vectors कह लें। ठीक है, तो स्केलर क्वांटिटी क्या होती है नीचे आपको डिटेल में बताया जा रहा है, और वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है ये भी आपको नीचे डिटेल में बताया जाएगा। तो यहाँ पर ये सवाल उठता है कि ज़रूरत क्या पेश आई इनको जो है इन दो चीज़ों में डिवाइड करने के लिए। देखें बहुत सी क्वांटिटीज़ ऐसी होती हैं जिनको बताने के लिए हमें किसी भी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती। एग्जाम्पल आपके पास जो है एक मास है जिसका जो वेट है वो है टू के जी। ठीक है, अब वो कोई भी एक बॉल ले लीजिए, कोई लोहे की बॉल है जो कि दो के जी की है, तो वो दो के जी की रहेगी, चाहे आप पाकिस्तान में चले जाएं, इंडिया में चले जाएं या किसी और मुल्क में चले जाएं, तो उसका जो मास है वो नहीं बढ़ेगा, टू के जी ही रहेगा। लेकिन अगर आप इसी तरह से फोर्स है, अगर आप फोर्स को जो है वो किसी एक डायरेक्शन में लगाएंगे तो सिर्फ उसी डायरेक्शन में वर्क होगा, दूसरी डायरेक्शन में काम नहीं होगा। तो डायरेक्शन की वजह से क्वांटिटीज़ को डिवाइड करना पड़ा। हमारे पास स्केलर क्वांटिटीज़ और वेक्टर क्वांटिटीज़ डायरेक्शन की वजह से बनती हैं। तो चलें यहाँ पर देखें क्या लिखा हुआ है स्केलर क्वांटिटीज़ के बारे में। There are certain physical quantities that can be described through their magnitude and a suitable unit. This information is enough to describe them. For example the mass of a watermelon, watermelon यानी एक तरबूज को जो है वो वाटरमेलन कहा जाता है, is 3 kg where 3 is the magnitude and 2 and kg is a suitable unit. Such quantities are called scalar quantities. तो देखें यहाँ पर स्केलर क्वांटिटीज़ की जो है वो डिटेल में बताया जा रहा है और जो नीचे जो नीले में लिखा है वो डेफिनेशन है। तो पहले से डिटेल में देख लेते हैं कि स्केलर क्वांटिटीज़ होती क्या है। यहाँ पर आपको जो है एक वाटरमेलन लिख के दिया हुआ है। तो वाटरमेलन आपको पता है तरबूज को कहते हैं। तो अब तरबूज का जो मास होता है वो टू के जी, वन के जी या थ्री के जी या इससे भी ज़्यादा का होता है। ठीक है, तो अब आपको तरबूज के मास को बताने के लिए किसी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपने कहा बस तीन के जी का है, बस एक यूनिट की ज़रूरत पड़ती है कि भाई के जी जो है वो यूनिट है। अब यूनिट क्यों इस्तेमाल होता है कि पता चले कि क्वांटिटी कौन सी है, मास है, टाइम है या कौन सी क्वांटिटी है। तो मास है तो इसलिए के जी लगा दिया। और थ्री क्यों लगाया कि भाई तीन के जी का है, तो आपको जो है वो पता चल गया कि भाई ये वाटर मेलन, ये जो वाटर मेलन है, ये तरबूज है, तीन के जी का है। के, के जी आपको मास से कैसे पता चल रहा है, के जी लगा हुआ है। और तीन कितना भारी है ये तीन से पता चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने कम्प्लीटली डिस्क्राइब कर दिया। तो यही जो है वो स्केलर क्वांटिटीज़ का काम होता है। इसमें सिर्फ आपको यूनिट की ज़रूरत होती है और आपको जो है वो एक मैग्नीट्यूड की ज़रूरत होती है। तो, तो मैग्नीट्यूड क्या होता है, देखिए मैग्नीट्यूड जो है वो क्वांटिटी को कहते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत से वाटरमेलन ऐसे भी होते हैं जो कि थ्री के जी से ज़्यादा के होते हैं, कम के होते हैं। तो आपको जो है वो मैग्नीट्यूड यानी मिकदार बताना पड़ेगी कि कोई चीज़ है तो कितनी क्वांटिटी में मौजूद है, ठीक है। तो इसकी सिंपल जो डेफिनेशन है स्केलर की वो ये है कि the physical quantities that have magnitude and a suitable unit are called scalar quantities. तो ये वो क्वांटिटीज़ होती हैं जिनको डिफ़ाइन करने के लिए सिर्फ आपको क्या चाहिए होता है, एक यूनिट चाहिए होता है और एक मैग्नीट्यूड, और ये क्वांटिटीज़ डिफाइन हो जाती हैं। अब और जो है वो मोर एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, बात अच्छी तरह समझ में आएगी। अब स्पीड भी जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, क्यों? क्योंकि इसमें डायरेक्शन नहीं होती, ठीक है। आपको पता है ना डिस्टेंस जो है वो कवर हो रहा होता है, हम पीछे पढ़ चुके हैं स्पीड को, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो भी देख लीजिएगा। तो आपको पता है कि स्पीड में जो है वो डायरेक्शन कवर हो रही होती है। आप किस डायरेक्शन में हम, यानी हम जो है वो डायरेक्शन किस तरफ कवर कर रहे हैं हम ये नहीं बताते, बस हम जो है वो लेंथ कवर कर रहे होते हैं। किसी भी डायरेक्शन में वर्क कर रहे हों, किसी भी डायरेक्शन में लेंथ कवर कर रहे हों, ये नहीं बताते, सिर्फ जो है वो कितनी हमारे पास लेंथ कवर हो रही है यही बताते हैं हम। अब टेम्परेचर, कितना टेम्परेचर है, डायरेक्शन तो नहीं बतानी पड़ेगी ना कि भाई ऊपर की तरफ चार टेम्परेचर है, नीचे की तरफ तीन, बल्कि बस टेम्परेचर बता रहे होते हैं। तो डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस हम एक नंबर लेते हैं और जो यूनिट लगाते हैं और चीज़ पता चल जाती है हमें। और मास जैसे कि वाटरमेलन, और डेंसिटी जैसे कि हमारे पास कितने यूनिट वॉल्यूम में कितना मास फैला हुआ, ये भी डेंसिटी है, डायरेक्शन बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन कुछ चीज़ों में हमें डायरेक्शन बतानी पड़ती है। जैसे कि मैं आपको बोलूँ आपके पास चार न्यूटन की फोर्स है और वो लग रही है, तो अब आप पूछेंगे किस डायरेक्शन में लग रही है। अब एक होता है ना कि भाई सर नॉर्थ की डायरेक्शन में लग रही है, साउथ की डायरेक्शन में लग रही है, या मशरिक में या मगरिब में या ऊपर या नीचे। तो इससे आपको पता चलेगा कि भाई अगर ऊपर लग रही है फोर्स तो एक चीज़ ऊपर जा रही होगी, अगर नीचे की तरफ लग रही है फोर्स तो एक चीज़ जो नीचे की तरफ आ रही होगी। तो डायरेक्शन के बगैर आप फोर्स को पूरी तरह नहीं बता सकते, यानी आपके पास नंबर भी है और यूनिट भी है, लेकिन डायरेक्शन नहीं होगी तो आपको नहीं पता होगा कि भाई फोर्स किस डायरेक्शन में है, फोर्स किस चीज़ पर कहाँ लग रही है, तो डायरेक्शन बताना पड़ती है। इसी तरह से और भी चीज़ें हैं।
तो अब यहाँ पर देखें वेक्टर की क्या डेफिनेशन लिखी हुई है। Some physical quantities need direction along with their magnitude and unit for their complete description. For example a bus travelling with a velocity of 50 meter second in the direction of north, the vector quantities can be defined as. तो आपको जैसा कि पता है कि वेक्टर क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, इसके अंदर भी जो है हमें मैग्नीट्यूड चाहिए होता है और साथ ही साथ यूनिट चाहिए होता है। ठीक है, अगर इसको डिफ़ाइन करना है तो मैग्नीट्यूड और यूनिट जो है वो चाहिए होता है, वरना हम इसे जो है वो डिफ़ाइन नहीं कर सकते। लेकिन जो है हमें साथ ही साथ डायरेक्शन भी बतानी होती है। अब देखें बस की जो है वो वेलोसिटी है। अब बस की वेलोसिटी यानी किस डायरेक्शन में बस ट्रैवल कर रही है, कितने टाइम में कितना डिस्प्लेसमेंट कवर कर रही है, तो ये आपको बताना पड़ेगा। यानी अगर आप जो है अब आपकी वेलोसिटी बढ़ रही है और आप जो है वो लेंथ को कवर कर रहे हैं, तो आपको एक डायरेक्शन बतानी पड़ेगी कि भाई आप किस डायरेक्शन में लेंथ कवर कर रहे हैं। देखें डिस्टेंस में नहीं बतानी होती, क्योंकि क्योंकि डिस्टेंस जो है वो शॉर्टेस्ट जो है वो पाथ नहीं होता, शॉर्टेस्ट लेंथ नहीं कवर कर रहे होते हम उसमें। लेकिन डिस्प्लेसमेंट में हम शॉर्टेस्ट लेंथ कवर कर रहे होते हैं, तो किस डायरेक्शन में लेंथ कवर कर रहे हैं, आगे की तरफ या पीछे की तरफ बताना पड़ेगा। अच्छा, अब एक्सेलरेशन है, इसकी भी आपको डायरेक्शन बतानी पड़ती है कि भाई एक्सेलरेशन पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो इस तरह से डायरेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है मुख्तलिफ़ चीज़ों को। जैसे कि मैंने आपको वर्क की एग्जांपल दी, अब मैं आपको बोलूँ कि आपके पास एक बॉल है, ठीक है, एक बड़ी सी बॉल है, उसके ऊपर फोर्स लग रही है और मैंने आपको बता दिया भाई चार न्यूटन की फोर्स है। यहाँ पर मैंने आपको मैग्नीट्यूड भी बता दिया चार है, और जो है वो न्यूटन भी बता दिया, यूनिट भी बता दिया। लेकिन आप फिर भी मुझसे एक और सवाल करेंगे कि किस डायरेक्शन में लग रही है, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, या पीछे की तरफ, या आगे की तरफ। क्योंकि अगर मैं डायरेक्शन नहीं बताऊंगा तो आपको नहीं पता चलेगा कि बॉल के ऊपर फोर्स लग रही है तो वो बॉल मूव का कर रही है। लेकिन जब फोर्स लगेगी तो बॉल मोशन करेगी ना, अगर डायरेक्शन नहीं पता होगी तो यही पता नहीं चलेगा कि किस डायरेक्शन में मोशन हो रहा है, तो डायरेक्शन बतानी पड़ेगी, सही है। इसी तरह से फिर, अ, वेलोसिटी जो है उसमें वेलोसिटी पैदा होगी बॉल में, क्योंकि वो लेंथ कवर करेगी, डिस्प्लेसमेंट कवर करेगी कुछ टाइम में, तो वेलोसिटी आ जाएगी। अब अगर वेलोसिटी में भी चेंज आएगा टाइम के रिस्पेक्ट से तो एक्सेलरेशन आ जाएगी, तो एक्सेलरेशन की भी डायरेक्शन जो है वो बतानी पड़ेगी। तो इसीलिए हमारे को वो क्वांटिटीज़, हमारे पास वो क्वांटिटीज़ जिनको हम मैग्नीट्यूड यानी मिकदार कितनी है, कितनी ची-, कितनी मिकदार में मौजूद है, कितनी क्वांटिटी में मौजूद है, ये बताएं, और यूनिट बताएं, और तीसरे में हम डायरेक्शन बताएं। तो ऐसी क्वांटिटीज़ को वेक्टर क्वांटिटीज़ कहते हैं। और कुछ क्वांटिटीज़ ऐसी क्वांटिटीज़ होती हैं जो कि वेक्टर होती हैं और वेक्टर के अलावा उन्हें पूरी तरह डिफाइन नहीं किया जा सकेगा। तो डेफिनेशन भी ये है, the physical quantities which are completely specified by magnitude with suitable unit and particular direction are called as vector quantities. तो वेक्टर क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, जिसमें हमें यूनिट भी पता होता है और हमारे को जो है मैग्नीट्यूड भी पता होता है, यानी कितनी मिकदार है, और हमारे को डायरेक्शन भी पता होती है, यानी फोर्स लग रही है तो किस डायरेक्शन में लग रही है, वेलोसिटी अगर पैदा हो रही है तो किस डायरेक्शन में हो रही है, एक्सेलरेशन अगर पैदा हो रही है तो किस डायरेक्शन में हो रही है। तो इसी तरह मोमेंटम, टॉर्क, टॉर्क आप जो है वो आगे पढ़ेंगे। मैग्नेटिक फील्ड, वो जो मैग्नेट से फील्ड निकलती है उसे मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। आपको पता होगा कि अगर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो कहीं निकल रही हो तो वो दूसरी चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। तो मैग्नेटिक फील्ड भी हमें लाइन बना के बतानी पड़ती है कि किस डायरेक्शन में है, वरना उसको भी हम सही से समझ नहीं पाते। तो इसी तरह से हमारे पास और भी बहुत सारी एग्जाम्पल होती हैं। फोर्स भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो यहाँ पर हमारे पास अब आ जाते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर। अब आपके पास स्केलर क्वांटिटी, तो स्केलर क्वांटिटी को तो किसी भी तरह से रिप्रेजेंट नहीं किया जाता ग्राफ में, ठीक है। उसके लिए ग्राफ की ज़रूरत नहीं पड़ती उसे उसकी डायरेक्शन बताने के लिए, क्यों? क्योंकि स्केलर क्वांटिटी में तो डायरेक्शन होती ही नहीं है। लेकिन वेक्टर क्वांटिटी में क्या होती है? डायरेक्शन होती है। तो अब डायरेक्शन बतानी है तो कैसे बताएंगे? या किसी मैप पर बनाएंगे, किसी ग्राफ में बनाएंगे। अक्सर आपने देखा है ना, साइन बोर्ड लगा हुआ होता है और वहाँ पर आपको डायरेक्शन बताई जा रही होती है। तो वेक्टर की डायरेक्शन आप कैसे बताएंगे? साइन बोर्ड तो लगाएंगे नहीं, बल्कि ग्राफ ड्रॉ करेंगे और ग्राफ में एरो लगाएंगे। तो जिस तरफ एरो का मुंह होगा यानी उस तरफ डायरेक्शन होगी, ठीक है। उस तरफ जो है वो या तो फोर्स लग रही होगी, या उस तरफ वेलोसिटी होगी, या उस तरफ एक्सेलरेशन पैदा हो रही होगी। और जिस तरफ एरो की टेल होगी वहाँ से जो है वो शुरू हो रही होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको क्या लिख के दिया हुआ है, Vector diagram is an easy way to represent a vector quantity. The directed line segment can be used to represent a vector. तो सिंपल यहाँ पर यही बात की जा रही है कि आप जो है वो फिगर 2.14 देखें। देखिए फिगर 2.14 में आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि the length of a line segment give the magnitude of the vector and arrow head gives its direction. For example figure 2.14 represent velocity of a car travel at 15 meter second in the direction of north of east. तो नॉर्थ ऑफ ईस्ट का मतलब क्या होता है कि नॉर्थ में भी मौजूद है और ईस्ट में भी मौजूद है, यानी टोटल नॉर्थ में नहीं है और ना ही टोटल ईस्ट में, बल्कि दोनों के दरमियान है। तो यहाँ पर आप देखते हैं नॉर्थ और ईस्ट कहा जा रहा है। अब आपके पास एक गाड़ी है, एक कार है, वो ट्रैवल कर रही है, तो आपको जो है वो डायरेक्शन तो बतानी पड़ती है ना, गाड़ी कहाँ ट्रैवल कर रही है। अब आप जो है एक ट्रैवल एजेंसी में काम करते हैं, तो आप जो है आने वाले को, यानी जो आया है टिकट बुक कराने, उसे डायरेक्शन तो बताएंगे ना कि आपकी गाड़ी जो है वो कराची से लाहौर जा रही है, या कराची से इस्लामाबाद, या कराची से क्वेटा। डायरेक्शन के बगैर तो काम नहीं होता ना। तो यहाँ भी डायरेक्शन की ज़रूरत है वेलोसिटी के लिए कि भाई अगर वेलोसिटी है, गाड़ी गाड़ी में वेलोसिटी है तो किस डायरेक्शन में है। तो यहाँ पर आप एंगल देख रहे हैं, एंगल कितना बन रहा है 30, और किस रिस्पेक्ट से बन रहा है, ज़मीन के रिस्पेक्ट से, यानी एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट से। ये डब्ल्यू यानी वेस्ट और ई यानी ईस्ट, तो ईस्ट और वेस्ट जो है वो एक्स एक्सिस पे है। नॉर्थ और साउथ, नॉर्थ और साउथ यानी हमारे पास जुनूब और शुमाल जो है वो किस डायरेक्शन में है, वाई एक्सिस की डायरेक्शन में है, ठीक है। तो गाड़ी जो है वो किस तरफ जा रही है, नॉर्थ से ईस्ट के दरमियान जा रही है, 50 किलोमीटर की स्पीड है और आपको डायरेक्शन बतानी पड़ेगी।
अब मैं आपको बोलता हूँ आपके पास जो है वो 50 किलोमीटर की स्पीड है, सही है, 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड है और 30 का एंगल है। तो अब आप बताएं कौन सी डायरेक्शन में, क्योंकि मैंने डायरेक्शन तो बताई नहीं आपको। अब मैं आपको डायरेक्शन नहीं बता रहा, आपके लिए कंफ्यूज होगा। यहाँ पर आपके पास यहाँ पर चार एक्सिस है, यानी यहाँ पर आपके पास चार जो है वो क्वाड्रेंट है, first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. तो आप किस क्वाड्रेंट में बनाएंगे ग्राफ? तो मेरे को आपको डायरेक्शन बतानी पड़ेगी, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो यही काम होता है वेक्टर का, यूनिट, मैग्नीट्यूड और साथ साथ डायरेक्शन बताता है, ताकि पता चल सके कि कोई चीज़ अगर डिस्टेंस कवर कर रही है या एक्सेलरेशन पैदा हो रही है या वेलोसिटी पैदा हो रही है या फोर्स लग रही है या टॉर्क लग रहा है, तो किस डायरेक्शन में लग रहा है। अगर डायरेक्शन नहीं बताएंगे तो आप जो है वो काम उल्टा करना शुरू कर देंगे। अब आप फॉर एग्जांपल के तौर पे आपको गेट खोलने का कहा गया, ठीक है, तो खोलने का क्या गया मतलब डायरेक्शन बता दी गई कि अब जो है वो गेट अगर अंदर की तरफ खुलता है तो आप जो है वो धक्का देंगे, सही है, धक्का दे के खोलेंगे। अगर बाहर की तरफ खुलता है तो आप जो है वो पीछे से पुश करके खोलेंगे उसे। तो ये आपको डायरेक्शन बतानी पड़ती है। अब आपके पास फोर्स तो मौजूद है, अब मैं आपको बोलूँ चार न्यूटन की जो फोर्स है वो गेट पे जाके लगाओ, सही है, मैंने आपको बोल दिया चार न्यूटन की फोर्स गेट पे जाके लगाओ। तो आपका अगला सवाल क्या होगा कि सर गेट को खोलना है या बंद करना है, यानी फोर्स लगाकर गेट को खोलना है या बंद करना है। तो खोलना और बंद करना आपने क्यों पूछा? क्योंकि आपने डायरेक्शन पूछी कि फोर्स अंदर की तरफ लगानी है सर या बाहर की तरफ, क्योंकि अगर अंदर की तरफ लगाएंगे तो गेट जो है वो खुलेगा, बाहर की तरफ लगाएंगे तो अगर खुला हुआ है तो बंद हो जाएगा, अगर गेट खुला हुआ है तो बंद हो जाएगा। जैसा कि आपका नॉर्मल गेट होता है, अगर आप खुला हुआ है तो फिर उसे बंद कर देंगे फोर्स लगा के, और अगर बंद है तो खोल देंगे। तो जब भी जो है वो फोर्स के साथ डायरेक्शन बताई जा रही है, और इसी तरह से मुख्तलिफ़ चीज़ों के साथ। तो डिटेल एनालिसिस किया हमने, डिटेल में जो है चीज़ों को तजज़िया किया, डिटेल में मैंने आपको बता दिया। वेक्टर स्केलर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर कुछ ना समझ में आया हो तो फिर कहूँगा कि ज़रूर पूछिएगा, जो है मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, क्योंकि अगर ये समझ में ना आए तो आगे बहुत मुश्किल हो जाती है चीज़ों को समझना। तो आसान भी टॉपिक है, इंपॉर्टेंट भी बहुत ज़्यादा टॉपिक है, बस दो ही डेफिनेशंस थी, तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर कर लिया। अब अगली वीडियो में जो है वो ग्राफिकल एनालिसिस ऑफ मोशन, यानी मोशन को जो है वो ग्राफ के रिस्पेक्ट से देखेंगे, और जैसे कि हमारे पास वेक्टर और स्केलर क्वांटिटीज़ होती हैं और वेक्टर क्वांटिटीज़ ग्राफ पे बनाई जाती हैं, और किस तरह से ग्राफ बनेगा ये भी आगे जाके पढ़ेंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैथ के लेक्चर भी अपलोड कर रहा हूँ, फिज़िक्स के भी और इंग्लिश के कर चुका हूँ। तो तीन सब्जेक्ट मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश, फिज़िक्स और मैथ। तो अगर आपको कुछ पूछना हो या कुछ ना समझ में आया हो तो पूछ लीजिएगा, इंशाल्लाह मैं आपको बता दूंगा और जो है वो गाइडेंस प्रोवाइड ज़रूर करूंगा। आखिर मैं कहूँगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा।